हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, पाथ सेप्टेम्बर 2019 की पिलिम्ज अप्रेटर सीरीज में आपका स्वागत है, देखते हैं आजगे हमारी नूज, आजगे जो पहली नूज आईए, वो आईए बेसिकली UAPA Act, यहनि की Unlawful Activities Prevention Act 19 सक्षिस्चेवन को लेके, देखो कंटे संसोदन क्या गया है, वो देखो पहले क्या होता था और अभी क्या संसोदन क्या गया है, वो हम देखेंगे, अभी संसोदन यह क्या गया है, कि जैस ए मोहमद, जो कि मैनली पाकिस्तान occupied कस्मीर में काम है, वो करता है, आप बुल सकते हैं, मिलिकेंट ग्रूप के तोर पे, जिसके हैड है, महसुद अजर, यह आपको ध्यान रखना है, कुछ फेक्ट, और इसे के साथ ही लसकर ए तोईबा, जिसके अभी करेंट हैड हो है, हेजबुल सायद, हासिव सायद, और इसे के साथ ही एक और परसन है, जिसका नाम है, जक्की उर रहमान लखवी, और एक चो उती थी ना, उनी को आतंगवादी सहस्ताय डेक्लियर किया जाता था, ना कि किसी इंडिजल को टेरिश्ट कोशित किया जाता था, तो अभी इन चारों को इंडिजली आतंगवाद गोशित है, वो कर दिया गया है, तो यह आपको ध्यान में रखना है, देखो, जैसे है, वो पाकिस्तान रुक्यूफाइट किस्मीर में काम करता है, इसका जो हैड हो है, महसूद अजर है, जिसने जमुवाण किस्मी विदानसवा पे टेक या था, 2001 में, इसी के साथ ही इंडिया की पार्लामेंट पे टेक किया गया था, और जो पुलवामा और जो पठान कोट हमले वे थे, उनमें भी इसी का हाथ था, तो यह आपको कुछ फेक्ट पता होना जाए कि भे कौन से अत्रमधी गुरूप के द्वारा के एक्टिविटीज की गी हैं, इसके साथ ही लसकर है तोईबा है, इसका जो अभी करेंट हैड है हासिप सहयद, और एक दूसरा ओर्ग कश्मीर को पाकिस्तान में मिला जाए, मतलब ये इसलिए पाकिस्तान में अक्टिविटीज करता है, ताकि वहाँ पे इंडियन गोवर्मेंट्स को परेशान किया जाए, और मतलब पाकिस्तान के अंदर जमुर्ण किस्मीर को मर्ज किया जाए, तो ये पाकिस्तान सपोर्ट में वो जो illegal weapons की स्मगलें मगरा होती है जो illegal कारोबार होते हैं उन में काफी बढ़ायन का contribution है और और भी मुंबई हमलों में भी इनका योगदान था तो इन सारे 4 परसंद आपको बता होना चाहिए अब हम देखते है नेक्स्ट आर्टिकल नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो यह ह था literary society of Bombay उस time पे society को बनाया गया था स्कोटलेंड उस time पे आप बोल सकते हो कि colonial era के गवर्णर तो नहीं बोल पाएंगे एक तरह से परसा सकते या आप बोल सकते हो कोई भी एक administration था colonial time का जिसका नान था सर्जैम से Macintosh जो कि basically oriented study के पर focus करते थी oriented study का मतलब यह होता है कि जो पूर्वी देशों की study है मतलब वहां की culture वहां की जिजों के बारे में study जैसे कि western studies का क्या मतलब होता है मल जो western culture है western जो European countries है उनकी study करना और oriental studies का मतलब होता है जो सुदूर पूर्वी countries है जैसे कि इंडिया भी उ South East Asia वगरा यह country हो गई यह आती है और oriental countries में तो इस जो यह थे यहां पर search gems mechatons जिनको बिजो कि basically Scotland से बिलोंग करते थे इनके द्वारा 1804 में इस organization का निर्मान है वो क्या गया था और context यह है कि अभी इस सेंस्ता का 215 साल बाद पहली बार एक female को या बुल सकते हो कि एक woman को president के तोर पर यह point है वो क्या गया है मतलब फैस्ट woman president है 215 साल की इसकी history में जिनका नाम है भी प्रोफेसर वेस्पी बालार पोईया तो यह आपको धान में रखना है कि भई अभी 215 साल बाद इतना बड़ा एक थियास हो यहां पर आया है देखो 1804 में जब यह organization यह society बनी थ of royal associate society तो यह आपको धान में रखना कि इसका नाम है वो यहां पर change है वो कर दिया गया था important बात यह कि भई इसका काम क्या है बाद में इसका नाम है वो 1954 में change करके है वो ascetic society of Mumbai यह वो रख दिया गया था इसका काम यह है कि यह जो historical research है और historical जो awarding का काम है इसे के साथ ही अफसरी प्रोग्राम भी चलते हैं और इंडिया में जो historical research है उसके भी focus होता है इसके खुच सहंस्ता कि एक अपनी library है उसमें लगबख एक लाग से ज्यादा books है उन books में काफी पुरानी books भी है इवन जो मूगल empire के जो ck वगरा coins है जो हां के उस time की currency चलती थी और इसके स साथ इसके दौरा junior fellowship for research program भी चलाया जाता है जिसमें जो program जो student PhD अगरा करते हैं तो उनको fund एक तरीकी से आप हो चकते हो कि scholarship है फेलोशीप है वो provide करवाई जाती है तो यह आपको धान में रखना है और एक important चीजी है कि ministry of culture है वो एक program चलती जिसका नाम है टेगोर national fellowship तो जो टेगोर national fellowship program जो कि basically ministry of culture है ना इसमें किस किसको यह fellowship देनी है उसके लिए सुझाओ देने का काम भी यह asiatic society of Mumbai है वो करती है वो इसके साथ यह धान रखना कि इसके जो head यह तो chief होते हैं वो होते हैं महराश्टर के governor यहने कि जो महराश्टर के governor होते हैं वो इस society के chief पर उनके जाने जाते हैं तो यह कुछ fact थे वो asiatic society of Mumbai के बारे में तो हमें पता हो नाची कि किस ने बनाया था यूप सी पूछ सकते कि अंग्रेजों के टाइम पर बनाया गया था जी हां 1804 में बना था बट यह अंग्रेजों नहीं नहीं बनाया था यह Scotland के जो persons थे उनके द्वारा बनाया गया था तो यह कुछ fact आपको धान रखने हैं नेक्स्ट जो आर्टिकल वो एह है सवच आइकोनिक प्लेस को लेके देखो context यह है कि सवच आइकोनिक प्लेस में जो माता वेशनोदेव का मंदिर है उसको भी इस आइकोनिक प्लेस में इंक्लूड है वो क्या गया है अब आपको थोड़ा fact जाता हूं इसके बारे में गोर्मेंट के दौरा एक सवच भारत अभ्यान चलाया गया था जिसका मोटो क्या था कि पूरे भारत को clean है, साफ है, हो रखना है और behavior change की भी इसमें बात हैं वो कीगी हैं इसी के साथ ही बात ही है कि जो सवच आइकोनिक प्लेस है वो इसी का एक पार्ट है सवच भारत मिसन का ही इसमें देखो ये कहा जाता है कि जो एरिया मतलब भूमने लाइक है आप और सकते हो कि ट्यूरिजम है या पिर धरम के अधार से important है किसी religious matter से उनकी साफ सफाई काफी अच्छी होनी चीए ताकि वहां से एक positive message पर साफ सफाई बहुत अच्छी थी जिसे ट्यूरिजम भी बढ़ेगा और साफ सफाई है वो भी लोगों में behavior change आएगा कि हां भी हमें भी साफ सफाई है वो अरकनी है तो यह जो initiative वह basically ministry of drinking water and sanitation का है जो कि इसके लिए नौडल ministry है बड़ बात ऐसी है कि अकेली drinking water and sanitation ministry ही ministry है और tourism ministry है यह मिला के काम करती है क्यों कि दो को tourism वाले area पर तो साफ सफाई करने है ना तो अब इसलिए tourism ministry का भी collaboration है और culture वाले इसलिए कि कुछ cultural sites भी होती है तो वहाँ पर cultures का contribution भी चीए और urban development इसलिए कि बहुँ कुछ कुन ए एरियाओं में तो ही नक ही नक ही नक ही तो जो मात्ता विश्मदवी का मंदीर है जिम्मू में उसको phase 1 में मतलब सबसे ज़्यादा हाँ पर हची साफ सफाई है वो रखी जा रही है तो उसी को लेके news है हुआ है और हाँ सवच iconic place में कोई भी public और private company है उसको as a partner के तो पर भी काम है वो करवाय जा सकता है अगर वो company ख उनकी साफ सफाई है वो उसको पर्मोट किया जाए ताकि वहाँ पर एक अच्छा वाता रहोंने एक अच्छा message लोगों को दिया जासके नेक्स जो आर्टिकल हुआ है एथेनोल वो लेकिन देखो एथेनोल है वो एक biofuel है यह आको ध्यान में रखना है अभी क्या है वो थोड़ा देखते हैं पहले थोड़ा background के साथ चलते हैं देखो एथेनोल है वैसे एलकोल विसे हम लोकल लेंग में दारू कहते हैं ना एक national biofuel policy जो कि basically government की ये काम करती है कि भाई जो भी हमारे देख में biofuel होते हैं जैसे कि एलकोल है वो भी एक biofuel है आप एथेनोल है तो biofuel को promote करने के लिए policy हो आई थी national biofuel policy और इस policy का एक parameter आप बोल सकते हो कि एक शिद्धा एहम यह रखवान सकते हो कि यह था कि भाई हमार देश में जो भी petrol है डीजल है इसमें कम से कम 20% एथेनोल को मिसरीत या blend है वो क्या जासकी है देखो होता क्या है थोड़ा पताता हूं इंडिया मेकसिमली जो crude oil वगरह हो बहर से import करता है तो obviously इंडिया को बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ता है बट जो एथेनोल है वो एथेनोल को प्रोडूस है वो किया जाता है और बाई प्रोडेक्ट है इसका मतलब वैसे इसकी कोई इतने ज़्यदा इंपोर्टेंस नहीं होती जब शूगर इंडिया में काफी सारी है तो obviously मैलेसीज भी काफी इच्छे माता में प्रोडूस होगा और इसका मतलब भी है कि एथेनोल भी काफी इच्छा प्रोडूस होगा अब आपको पता है कि इंडिया अपनी एनर्जी डिमांड के लिए बाहर की कंट्रीज पर डिपेंड है अगर वहीं इंडिया जो पेट्रोल जैसे प्रोडेक्ट्स है इसमें एथेनोल को मिला दे तो क्या होता है कि एक तो ग धड़के द्वारा कंपनिया मतलब इसको मिक्स करके देती हैं जैसे मालों की एक लिटर पेट्र लिया आपने तो उसमें 100 ग्राम है 100 ml है वो तो होगा एथेनोल और 900 ml होगा वो होगा आपके सामने यहां पे पेट्रोल उसको ब्लेंड करके मिक्स किया जाता है इससे एक तो इंजियों में है करके निप्टा हम सकते हैं तो अभी तो 10% मिक्स कि जाती है जबकि जो ने असनल बाइफुल पोलीस है उसमें यह टार्गेट रखा गए है कि भाई हमें 10 की जगह 20% मिक्स करना है बाइफुल को तो इससे के लिए भी काविशा रिसर्च स्रेडिज अगर अभी चल रही है तो गौर्मिन दिरे दिरे इसके तरफ अगरसर है तो एथेनोल जो ब्लंडेट प्रोग्राम है 2003 में बेसे के लिए प्रोग्राम लाया गया था कि कम से कम 10% हम एथेनोल है वो पेटोल में मिक्स करके बेचेंगे सब जगह है इसका फायदा क्या है एक तो अ ओईल मार्केटिंग कमपनीज है उसका यह इनिसेटिव है तो यह आपको कुछ फेक्ट धान में यहां पर रखने है तो आपको बदा दूँ कि इंडिया है वो वर्ड में थर्ड लाजस्ट एक तरगे से ओईल कंजूमिंग कंट्री है मैं इनर्जी डिमांड है इंडिया की सबसे ज़्यादा गरम बात करें चाइना, USA और फिर आता है इंडिया तो यह आपको धान रखने है कि इंडिया है वो एनर्जी डिमांड में 30 नमर पर आता है ओल और वर्ड में नेक्स जो हमारा आर्टिकल है वो आए है नोर्फिश्ट रिजिएन एक्रिकल्चर मार्केटिंग कॉपरेशन लिमिटेड क्या है यह हम देखते हैं N-E-R-A-M-A-C है क्या हैं देखो बेसिकली यह एक पायोनीर मार्केटिक और्गिनेशन है मतलब मार्केटिंग की एक पाय है गये थी 1982 में जो कि डोनेर मिनेश्टी के अंडर काम करती है और इसका काम यह होता है कि एग्रिकल्चर और जो होटीज सेक्टर से हैं इन दोनों सेक्टर पे इसका फोकस रहता है मतलब एग्रिकल्चर और होटीकल्चर नहीं जो फ्रूट्स वगरा पैदा होते हैं इन प प्रोए जाता है और किंवन कंजूमर को भी सपोर्ट दिया जाता है ताकि अच्छे दाम वो देर सके और अच्छे दाम किसो की talk की रक्सार घरती है और कंजूमर दोनों के सपोर्ड Caesar क्यान है आप बोल सकते हो कि administration जो control है वो basically ministry of development of north decision नहीं कि जो donor ministry है उसके अंडर इसका जो administration काम है वो क्या जाता है last एक news आई है वो आई है GFTAM fund को लेके देखो इंडिया है उसने अभी GFTAM fund में 20 million US dollar पैसा है वो invest किया है क्या है तो हम थोड़ा यह देखते हैं सबसे important चीज है कि जो यह GFTAM fund इसका मतलब यह है Global fund for AIDS TB और malaria तो एक तो UPCA पूछ सकते कि भाई यह friend कौन कौन सी विमारी से counter करेगा तो AIDS TB और malaria के बारे में study research और उसके लिए जो भी अच्छे medicines मिल सकते हैं उन सब के लिए contribution दिया गया है इंडिया के तरब से 22 million dollar का तो यह इंडिया की तरब से चठ्वी बार ऐसा किया गया है पिसली बार यह ने कि जब पांच्वी बार इंडिया ने जतना invest किया था उससे 10% ज्यादा इस बार इंडिया ने सिर्दी दूली था शजया है हैँ लिए झाल मौज कि सिरेओ का